हेलो दोस्तों दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबर है। बहुत सारे स्टूडेंट वेट कर रहे थे dehli Police Constable का। आपके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया है, ठीक है। वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो आपकी एग्ज़ामिनेशन डेट है वो देख लीजिए। आपका जो एग्ज़ाम होना है वो होना है सत्ताईस ग्यारह ट्वेंटी ट्वेंटी को। Date of computer based examination सत्ताईस ग्यारह ट्वेंटी ट्वेंटी से चौदह बारह ट्वेंटी ट्वेंटी तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। अब देखिए फॉर्म की ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो रही है दोस्तों वो एक आठ दो हज़ार बीस से सात नौ दो हज़ार बीस तक, ठीक है। एक महीने से ज़्यादा समय है आपके पास फॉर्म भरने के लिए, तो बढ़िया से आप फॉर्म भर दीजिएगा। जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी फॉर्म भरिएगा ताकि आपका बाद में प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, ठीक है, सर्वर की, ठीक है। फिर ये लास्ट डेट वगैरह जो रिसिप्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसकी जानकारी यहाँ पर दी हुई है, ठीक है। ऑफलाइन चालान की जो है ग्यारह नौ ट्वेंटी ट्वेंटी इसमें डेट है। अब हम इसको स्क्रॉल करते हैं दोस्तों। यहाँ पर हम सबसे पहले वैकेंसीज़ को जानेंगे। पे स्केल जो आपका दोस्तों रहेगी, आपकी जो सैलरी रहेगी वो रहेगी इक्कीस हज़ार सात सौ से सिक्स नाइन वन ज़ीरो ज़ीरो, मतलब कि उनहत्तर हज़ार सौ रुपया तक बढ़ेगी, ठीक है। इक्कीस हज़ार सात सौ से रहेगी। लेवल थ्री की ये पोस्ट है। वैकेंसी आप देखेंगे, the details of vacancy are as follows. यहाँ पर आप देखेंगे कांस्टेबल मेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी जो है टोटल तीन हज़ार चार सौ तैंतीस वैकेंसी है मेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, जिसमें जनरल की है एक हज़ार छः सौ इक्यासी, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स की है तीन सौ तिरतालीस, ओ बी सी की छः सौ बासठ, एस सी की पाँच सौ नब्बे, एस टी की एक सौ सत्तावन, टोटल मिलाकर तीन तीन हज़ार चार सौ तैंतीस यहाँ पर पोस्ट होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करेंगे कांस्टेबल मेल एक्स सर्विसमैन की अदर्स इंक्लूडिंग बैकलॉग एससी उन्नीस और एस टी फिफ्टीन, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे यू आर की जो है जनरल कैटेगरी की चौरानवे, ई डब्ल्यू एस की उन्नीस, ओ बी सी की सैंतीस, एस सी की जो है बावन है और एस टी की चौबीस है। टोटल दो सौ छब्बीस यहाँ पर पोस्ट होती हैं। फिर यहाँ पर कांस्टेबल मेल देखेंगे एक्स सर्विसमैन यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तिरानवे पोस्ट हैं यू आर की, ई डब्ल्यू एस की उन्नीस, ओ बी सी की सैंतीस, एस सी की सड़सठ और एस टी की ट्वेंटी सेवन, दो सौ तिरतालीस टोटल पोस्ट होती हैं। स्क्रॉल करेंगे कांस्टेबल फीमेल के लिए। फीमेल के लिए देखिए यू आर की नौ सौ तैंतीस है, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट की दो सौ दो, ओ बी सी की है तीन सौ सत्तासी, एस सी की तीन सौ अट्ठाईस और एस टी की नाइन्टी फोर। टोटल मिला के एक हज़ार नौ सौ।
चौवालीस फोर्स फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आई हुई है। ठीक है, बड़ी संख्या है, आप देख सकते हैं टोटल जो पोस्ट हैं पोस्ट हैं वो है पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस। टोटल वैकेंसी जो है पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस है, जिसमें आप देख सकते हैं ओबीसी की जो है ग्यारह तैंतीस है, जनरल की अट्ठाईस जीरो वन, ई डब्ल्यू एस की पाँच तिरासी, एस सी की एक हज़ार सैंतीस, तीन सौ दो एस टी की, टोटल मिला के पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आप यहाँ पर देखेंगे एज लिमिट। एज लिमिट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों की। एज लिमिट जो है दोस्तों इसमें 18 से 25 साल के बीच आपकी एज होनी चाहिए। अब 18 साल कहाँ से गिनी जाएगी? एक सात, एक सात दो हज़ार बीस से, मतलब कि एक सात दो हज़ार बीस तक यदि आप 18 के हो चुके हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है और 18 से 25 आपकी एज होना चाहिए। अब एस सी एस टी को 5 साल का छूट है, ओ बी सी को 3 साल का है, यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, बाकी जो जिनको प्रॉब्लम होती है उनके लिए थोड़ा ज़्यादा है। ठीक है, जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं अप टू 40 साल तक वो फॉर्म भर सकते हैं, यू आर के, ओ बी सी के 43 साल तक, एस सी एस टी के 45 साल तक। तो यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। एक्स सर्विसमैन के लिए 3 साल का छूट है, तीन, तीन year after deduction of the military service से जब रिटायर होते हैं तो उसके लिए इसमें इन्फॉर्मेशन सारी दी हुई है। ठीक है, और स्क्रॉल करेंगे उसको तो अभी हम लोग चल रहे हैं process of certification and format of certificate. देखिए tenth plus two, tenth plus two यहाँ पर लिखा हुआ है। क्वालिफिकेशन जो है tenth plus two pass from recognised board, education qualification is relaxable up to eleventh pass for the son daughter of serving retired और डिसाइडेड दिल्ली पुलिस पर्सनल। ठीक है, और यहाँ पर एक और चीज़ देखिए, यदि आप लोगों के पास दोस्तों एनसीसी के सर्टिफिकेट हैं तो आपको बहुत बढ़िया यहाँ पर फ़ायदा होना है। एनसीसी ए सर्टिफिकेट है तो दो percent of the maximum marks आपको एग्जामिनेशन के मिल जाएंगे। ठीक है, एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो तीन परसेंट मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स मिलेंगे आपको, और एनसीसी सी सर्टिफिकेट आपके पास है तो पाँच percent of the maximum marks of the examination आपको मिलना है। ठीक है, यहाँ पर इसमें मेंशन किया हुआ है। How to apply, SSC की ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई होगा। ठीक है, एप्लीकेशन जो फ़ी है आपकी हंड्रेड रुपी लगनी है। ठीक है दोस्तों, अब हम कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे the computer based examination will be consist of one objective type multiple choice paper.
Containing 100 questions carrying 100 mark with the following composition. 100 questions आएंगे 100 नंबर के। अब यहाँ पर देख लीजिए आपको किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन मिलना है। जनरल नॉलेज करंट अफेयर से 50 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के, रीजनिंग से 25 क्वेश्चन आएंगे 25 नंबर के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 15 क्वेश्चन आएंगे 15 नंबर के, computer fundamentals, M S Excel, M S Word, computer से रिलेटेड जो है 10 क्वेश्चन आएंगे आपके 10 नंबर के। तो टोटल क्वेश्चन होगा 100 और आपके टोटल मार्क्स होगा 100 और टाइम मिलेगा आपको 90 मिनट। 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चंस को करना है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो there will be negative marking of 0.25 mark for each wrong answer. Candidate are therefore advise to keep this in mind while answering the questions. तो आपकी जो है 1/4 की आपकी जो है यहाँ पर माइनस मार्किंग है 0.25 की, ठीक है। दोस्तों physical endurance and measurement test आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका रनिंग है 1600 मीटर, यहाँ पर लिखा हुआ है standard of physical endurance test for male candidates including ex serviceman and departmental candidates age wise will be as under. Age up to 30 years जो है दोस्तों उनके लिए 1600 मीटर रेस 6 मिनट में है, लॉन्ग जंप 14 फीट की उनको करनी है और हाई जंप 3 फीट 9 इंच। अबोव जो है 30 और 40 के जो बीच के हैं 7 मिनट में आपको कंप्लीट करनी है 1600 मीटर, 13 फीट की लॉन्ग जंप है और 3.6 जो है आपकी हाई जंप है, मतलब 3 फीट 6 इंच। अबोव 40 ईयर्स जो है 8 मिनट में आपको रनिंग करनी है 1600 मीटर, लॉन्ग जंप जो है 12 फीट है और 3.3 जो है आपकी हाई जंप होगी, ठीक है। ये लिखा हुआ है standard of physical measurement for male candidates. आपकी जो दोस्तों हाइट है वो होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर का इसमें फुलाव होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। चेस्ट आपका होना चाहिए 81 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर का इसमें एक्सपेंशन होना चाहिए, मतलब 81 टू 85 इसमें होना चाहिए, यहाँ पर इसमें ऐसा मेंशन है। Physical endurance test for female candidates के लिए देखें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आप देखेंगे दोस्तों जो अप टू 30 ईयर्स हैं उनके लिए 8 मिनट में 1600 मीटर रनिंग है, 10 फीट उनकी लॉन्ग जंप है और 3 फीट हाई जंप है। अबोव 30 टू 40 ईयर्स जो हैं 9 मिनट में उनकी 1600 मीटर है, 9 फीट उनकी लॉन्ग जंप है और 2.9 फीट जो है उनकी हाई जंप है। अबोव 40 ईयर्स देखेंगे 10 मिनट, 10 मिनट में उनको 1600 मीटर कंप्लीट करनी है, 8 मिनट लॉन्ग जंप होगी और 2 फीट 6 इंच उनकी जो होगी हाई जंप होगी। Standard of physical measurement of female candidates, height 157 centimetre इनका यहाँ पर मांगा हुआ है, ठीक है। तो ये नॉर्मल सी आप लोगों के लिए है। मेडिकल स्टैंडर्ड जो लगता है दिल्ली पुलिस का वो यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है।
बाकी दोस्तों सारी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी हमने कवर कर चुकी हैं। आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछिए। और दोस्तों चैनल को Subscribe कर लें फटाफट, दिल्ली पुलिस की पल पल की अपडेट आपको हम देंगे। जैसे ही कोई भी और नोटिस आते हैं, नोटिफिकेशन आती है, हर अपडेट आपको मिलेगी। जो भी नई वैकेंसी आती है, यदि आप Govt. Job ki तैयारी कर रहे हैं तो Hotspot Study को ज़रूर Subscribe कर लें और साइड में जो बेल आइकॉन बना होगा उसे भी प्रेस कर दें। यहाँ पर आपको लगातार नोटिस और नोटिफिकेशन की अपडेट दी जाती है।